हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं ट्रैक्टर के बड़े टायर का पंक्चर कैसे निकालते हैं। तो दोस्तों बने रहे हमारे साथ। तो दोस्तों इस तरह के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पंक्चर निकालने से पहले जो भी टायर में पानी होता है और हवा होती है वो निकालनी पड़ती है। आप देख सकते हैं किस तरह से अभी ये पानी निकाला जा रहा है। तो दोस्तों इसमें करीब डेढ़ से एक सौ पचास से लेके दो सौ तक लीटर पानी भरा जाता है। तो वो सब निकालना पड़ता है। अभी इसका पंक्चर हो गया है। ये देखिए किस तरह से आप देख सकते हैं ये पानी अभी यहाँ हॉल से निकल रहा है। तो पूरा पानी निकल निकालना पड़ता है, उसके बाद ही इसको खोलना पड़ता है। ये देखिए कैसी पानी की प्रेशर बहुत आता है। अभी उसका हॉल जो है उसका नट अभी निकाल रहे हैं मिस्त्री। आप देख सकते हैं साइड में जो भी टायर का होता है वो अभी निकाल रहे हैं। उसका व्हील अलग हो जाता है, टायर अलग हो जाती है। फिर बाद में जो भी उसका आपका इनर होता है वो निकालना पड़ता है। ये देखिए वो बहुत बड़ी इनर होती है, उसमें पानी भी भरा जाता है। तो पहले उसका पंक्चर निकालेंगे जहाँ भी है। अभी इसमें हवा भर दी जाएगी। ये देखिए हवा भर रहे हैं। इसमें करीब तीस से पैंतीस हवा भरनी होती है ट्रैक्टर में। पैंतीस पैंतीस के करीब हवा चल जाती है और उसमें डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी भरा जाता है। तो अभी मिस्त्री चेक कर रहे हैं। ये देखिए मिस्त्री का शॉप, यहाँ देखिए टायर पड़ा है, यहाँ भी हवा भरने जा रही है। अभी जो भी लीकेज है उसमें अभी पता चल जाएगा, उसमें से जो भी लीकेज होता है उसमें से हवा बाहर आती है। मार्किंग हो रहा है अभी जहाँ भी पंक्चर होता है। अभी दो जगह मार्किंग हो गई है, दो जगह यानी कि दो जगह पंक्चर है। अभी इसमें से पूरी हवा निकाली जाएगी और जो भी उसमें पानी बचा है वो भी निकाला जाएगा।
आप देख सकते हैं किस तरह से इसको पानी और हवा निकाली जाती है पूरी। इसमें जरा सी भी हवा या पानी नहीं नहीं छोड़ा जाता, क्योंकि उसमें पंक्चर निकालने में दिक्कत हो जाती है। ये देखिए हॉल से जो भी पानी बचा हुआ है वो निकल रहा है। आपके पास इस तरह के हथियार हो तो आप भी निकाल सकते हैं, लेकिन उसको उसके उसमें भी टैलेंट की ज़रूरत होती है। आप ये वीडियो देख के भी कोई सीख जा सीख सकते हैं। तो दोस्तों मैं भाड़े के लिए आया था, वो टायर लेके मैं आया था। स्क्रबिंग किया जा रहा है, जो भी पंक्चर जहाँ होता है वहाँ से घिसा जाता है पहले। ये सब कुछ आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि टायर का लोड बहुत यानी कि होता है, जो भी ज़्यादा इसके लिए पंक्चर भी उसी तरह का हो करना पड़ता है, यानी कि जो भी पंक्चर वाले होते हैं वो एक्सपर्ट ही होते हैं, तो वल्कनाइजिंग भी करना पड़ता है। इसके बाद मिस्त्री वल्कनाइजिंग के लिए दूसरा और जो भी है वो लगा देते हैं। अभी टायर पूरी तरीके से तैयार हो गया है, अभी हवा भर दी जाएगी। ये देखिए, और मिस्त्री चेक कर रहे हैं कि कहाँ से हवा तो नहीं जा रही है। तो पूरा कंफर्म होने के बाद ही इसकी हवा फिर से निकाली जाएगी और बाद में जो भी इनर होती है उसके अंदर बिठाई जाएगी। तो अभी पूरा फॉल्ट निकल गया है, अभी इनर अंदर मिस्त्री बिठा रहे हैं। ये देखिए, पहले साफ करना होता है, उसके अंदर कोई कील या कोई अंदर फंसा है या तो पूरी चेक करना पड़ता है, उसके बाद ही इनर लगाई जाती है। ये देखिए, और इसका ध्यान भी रखना पड़ता है कि कई इनर यहाँ वहाँ उधर
दुमड़ तो नहीं गई, ये ध्यान रखना पड़ता है।
अच्छी तरीके से बिठी है नहीं।
सभी जगह से समान रूप से इनर बिठाई जाती है। अभी मिस्त्री आप देख सकते हैं किस तरह से बिठा रहे हैं। उसके बाद जो भी उसका सेटिंग होता है वो कर लेते हैं। उसके बाद ऊपर से जो भी टायर बिठाया जाता है सही तरीके से आप देख सकते हैं। ये देखिए, वो बहुत बड़ा टायर होता है ट्रैक्टर के, वो जो मेन टायर होता है। ये देखिए आप देख सकते हैं पूरा अभी मिट गया है इसमें। इसके बाद अभी हॉल टाइट किया जाएगा और उसके बाद अभी हवा भर दी जाएगी। करीब थर्टी फाइव हवा भर दी भर दी जाती है। या आप लमसम कोई भी आप इधर उधर हो सकता है। तो उसके बाद जो भी साइड पे जो भी होता है टायर के, वो अच्छी तरीके से बिठना चाहिए। ये देखिए हवा के साथ अभी आपको पता चल गया होगा कि कैसे बैठ रहा है। ये सब सीखने के लिए आपको इस तरह के वीडियो देखना चाहिए, किस तरह के आप भी सीख सकते हैं। आपके पास वो इस तरह के हथियार भी होने चाहिए। इसमें एक लमसम पानी भी भरा जाता है, वो बाद में भरेंगे पानी, लेकिन अभी हवा पहले भर दी जाती है। उसके बाद प्रेशर से जो भी सर्विसिंग सेंटर होते हैं, कार सर्विसिंग सेंटर, उसमें उसके उस उसमें जाकर आप भर सकते हैं। ये देखिए अभी हवा भरना चालू है। अभी मीटर में चेक करेंगे मिस्त्री थोड़ी देर में कि हवा कितनी अभी भरी हुई है। अभी कम थोड़ी लग रही है मिस्त्री को, अभी मीटर है उनके पास।
तीस हवा।
ये देखिए अभी थोड़ी कम है, उनको लगता है लगने के बाद ही वो पूरी बता देंगे कि कितना हवा अभी लग रहा है। थर्टी फाइव करीब लगता है, अभी हो गया थर्टी फाइव। अभी वो चेक करें हॉल से कि यहाँ से लीकेज वगैरह होगा नहीं। पूरा कंफर्म हो जाने के बाद अभी रेडी है टायर।
दोस्तों हवा भर के रेडी तैयार हो गया है टायर जो पंक्चर हुआ था, देख सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरह की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं।
अभी मैं टायर पंक्चर रिपेयर करने जा रहा हूँ।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय।
जय भारत।